तो इस वीडियो में हम एक जेईई मेन का क्वेश्चन लेने वाले हैं, राइट। तो क्वेश्चन ये है, an automobile is travelling at forty kilometre per hour, right. तो एक ऑटोमोबाइल है जो क्या कर रही है, तो ट्रैवल कर रही है at forty kilometre per hour, right, and it can be stopped at a distance of forty metre by applying brakes. ठीक है, तो सिंपल सी बात है, ये फोर्टी किलोमीटर आवर पे ये व्हीकल चल रहा है, राइट। जैसे इस पॉइंट से अगर इसने, मान लो ये पॉइंट है, इस पॉइंट से अगर इसने इस पॉइंट पे आके ब्रेक लगाया तो ये फोर्टी मीटर आगे जाके रुक जाती है, राइट। सिंपल सा ये है कि जैसे ये ब्रेक लगाएगी चालीस मीटर आगे जाके रुक जाएगी, राइट। और इसकी स्पीड कितनी है उस टाइम पे, forty kilometre पर, right. Forty kilometre per hour पे अगर ब्रेक लगा रही है तो चालीस मीटर आगे जाके रुक जा रही है, सिंपल है। If the same automobile, right, if the same vehicle is travelling at eighty kilometer per hour, right, same automobile है और अब क्या हो रहा है, ये eighty kilometre per hour पे ट्रैवल कर, ठीक है, then the minimum stopping distance in metre is, right. तो ये पूछ रहा है अब इसकी स्पीड अस्सी किलोमीटर आवर है तो इसका मिनिमम स्टॉपिंग डिस्टेंस कितना है, यानी ये कितने डिस्टेंस के बाद जाके रुकेगी, ठीक है। तो अपन अज्यूम करते हैं वो डिस्टेंस कितना है, एक्स मीटर्स, ठीक है। देखो अब इसको लॉजिकली देखें, राइट, आपको पता, आपने भी गाड़ी चलाई होगी, राइट। अगर आप थोड़ी स्पीड पे हैं और आप ब्रेक मारते हो तो गाड़ी जल्दी से रुक जाती है। फिर आप हंड्रेड किलोमीटर पर आवर पे चल रहे हैं कार में, ठीक है, तो आप ब्रेक मारोगे तो उसको डिस्टेंस ज़्यादा लगेगा रुकने का, राइट, वो बहुत दूर जाके रुकेगी। और अगर धीरे स्पीड में होगी तो पास में रुक जाएगी। तो चालीस किलोमीटर पर आवर पे चल रही है तो वो चालीस मीटर के बाद जाके रुक जा रही है, राइट। तो ऑब्वियस है अगर अस्सी की स्पीड में चलेगी, राइट, ज़्यादा स्पीड में चल रही है तो उसका डिस्टेंस चालीस से तो ज़्यादा होगा, यानी वो चालीस मीटर से तो ज़्यादा ही आगे आगे रुकेगी, क्योंकि वो अब क्योंकि वो अब क्योंकि वो अब तेज़ स्पीड में है। तो अगर ऑप्शन कुछ ऐसे हों कि ए दस मीटर, बी बीस मीटर, सी थर्टी फाइव मीटर और डी पचास मीटर, राइट। तो देखो इसमें तो आंखें बंद करके आप आंसर कर सकते हैं, इसमें तो ऑप्शन ही आप लॉजिकली एलिमिनेट कर दोगे, राइट। क्यों? क्योंकि चालीस की स्पीड पे अगर चालीस मीटर चल रही है तो अस्सी की स्पीड पे तो यार वो ज़्यादा ही डिस्टेंस लेगी, तो आप पचास को करेक्ट कर, राइट। बट ऑब्वियसली अपन को डिस्टेंस फाइंड करना है, ठीक है। अब देखो सबसे पहले जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो ना जेई का, तो उसमें आपको देखना है कॉन्सेप्ट क्या लगाना है, राइट। तो देखो इसमें लिखा है Assumption no skidding, और अपन को क्या क्या दिया हुआ है, अपन को बस वेलोसिटी दी हुई है। अपन को क्या दिया हुआ है, इनिशियल वेलोसिटी दी हुई है, वो कितनी है, फोर्टी किलोमीटर।
ठीक है, और अपन को डिस्टेंस दिया हुआ है फोर्टी मीटर, ठीक है। Assumption है no skidding, तो फ्रिक्शन नहीं है, कोई फ्रिक्शन कोफिशिएंट नहीं दिया हुआ, तो ये फ्रिक्शन का सवाल नहीं है, सिर्फ डिस्टेंस है और वेलोसिटी है, तो सिंपल है, ये इक्वेशन ऑफ मोशन का क्वेश्चन है और अपन को इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करना, ठीक है। तो ये क्लियर है, ये किस कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है, राइट। तो कभी भी कोई क्वेश्चन सॉल्व करना है ना, it is very important कि हम फाइंड कर लें कि ये कौन से कॉन्सेप्ट का है, राइट। क्योंकि फिर हम सोचेंगे यार ये कौन से कॉन्सेप्ट का है, कौन क्या लगाएं, मोमेंटम लगाएं, क्या लगाएं, बट इसमें इसमें तो बहुत सिंपल है, इसमें स्पीड दी हुई है, डिस्टेंस दिया हुआ है, राइट, और आंसर भी डिस्टेंस में ही है, तो इक्वेशन ऑफ मोशन लगेगी। तो अब इसका सोल्यूशन देखते हैं, ठीक है। देखो अब गाड़ी अपने पास जब चल रही थी चालीस पे, तो अपने पास क्या था, you initial velocity, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी कितनी दी हुई थी, फोर्टी किलोमीटर पर, फोर्टी किलोमीटर, ठीक है। और इसको गाड़ी को अपन को रोकना है इन दी एंड, तो वी अपन को पता है जीरो है, फाइनल स्पीड जीरो है। डिस्टेंस कितना लग रहा है कार को रुकने में, चालीस मीटर, ठीक है। अब देखो अपने पास जो इक्वेशन ऑफ मोशन होती है, v is equal to क्या क्या होती है, v is equal to u plus a t और s is equal to u t plus half a t square, u t plus half a t square, और तीसरी v square is equal to u square plus two s। तो अब देखो अपने पास v है, अपने पास u है, अपने पास s है, राइट। देखो यहाँ पे टाइम आ रहा है तो अपन इन इक्वेशंस को एलिमिनेट ही कर सकते हैं। अपने पास v है, u है, s है, अपने पास एक्सेलरेशन आ जाएगा, राइट। अपने पास क्या हो रहा है, अपन को ये पता पड़ जाएगा कि गाड़ी डी एक्सेलरेशन, देखो गाड़ी रुकेगी तो उसको, उसको अपन डी एक्सेलरेशन भी बोल सकते हैं। आप एक्सेलरेशन बोलोगे तो माइनस में आ जाएगा, आप उसको डी एक्सेलरेशन बोलोगे तो वो लॉजिकल है कि गाड़ी रुक रही है, राइट। और इन दी एंड अपन को इस क्वेश्चन में यही करना है, राइट, क्योंकि हम ब्रेक लगा रहे हैं, राइट। तो ब्रेक का फोर्स तो वही रहेगा, ब्रेक तो वही है, आप चाहे चालीस पे लगाओ चाहे अस्सी पे लगाओ, राइट। तो अपन को क्या होना है, अपन को उसका एक्सेलरेशन फाइंड करना है कि वो किस एक्सेलरेशन से रुकेगी कार, और फिर उस एक्सेलरेशन को अपन यूज़ करेंगे, राइट, और उसको लगाएंगे दूसरे केस पे। दूसरा केस क्या है, एट्टी किलोमीटर पर, राइट, और फिर उससे अपना डिस्टेंस निकालेंगे, राइट। क्योंकि देखो लॉजिक यही है, जो ब्रेक है उसका फोर्स तो उतना ही होगा, यानी एक्सेलरेशन जो होगा, जो डी एक्सेलरेशन होगा, आप कैसे ही बोल लो उसको, राइट, वो तो कांस्टेंट रहेगा, वो तो ब्रेक जितना अप्लाई करेगा करेगा, राइट, और डिस्टेंस बदल जाएगा, उसमें एट्टी किलोमीटर पर आवर में डिस्टेंस ज़्यादा लगेगा। तो अपन ने ये दो इक्वेशन एलिमिनेट कर दी, तो अपने पास we square zero है, you square क्या है, forty into forty plus two A S एक्स डिस्टेंस कितना था, फोर्टी था, राइट। तो इसमें ए क्या आ गया, अगर आप इसको ले जाओ forty into forty divide by two into forty, forty से फोर्टी कट गया, इससे कट गया, तो ए मेरे पास आ गया कितना, माइनस ट्वेंटी, ठीक है। आप यूनिट लेके चलना, अगर आपको यूनिट में कंफ्यूजन है, मैं यहाँ यूनिट नहीं लेके चल रहा हूँ। ए का मैग्नीट्यूड है माइनस ट्वेंटी, यानी जब मैं फोर्स लगा दे रहा हूँ, ब्रेक लगा दे रहा हूँ, तो उस गाड़ी का एक्सेलरेशन माइनस ट्वेंटी है, यानी उसका डी एक्सेलरेशन ट्वेंटी है, ठीक है। वो ट्वेंटी यूनिट से डी एक्सेलरेट कर रही है। अब बहुत सिंपल है, अब आपको डिस्टेंस फाइंड करना है, जब गाड़ी अस्सी किलोमीटर पर आवर पे चल रही है तो कितना डिस्टेंस जाके रुकेगी। तो सिम वापस सिंपल है, टाइम की अपन को ज़रूरत ही नहीं है, वापस अपन लगाएंगे v square equal to u square plus two s. नए वाले केस में नए वाले केस में इनिशियल स्पीड कितनी है, एट्टी की, eighty into eighty. Final speed वही है, अपन को गाड़ी रोकनी है जीरो प्लस टू, एक्सेलरेशन अपने पास पहले आ गया था माइनस ट्वेंटी, ईजिली डिस्टेंस निकल आएगा, राइट। तो मैं इसको वहाँ ले जाऊँ, forty s equal to eighty into eighty, right. तो मैं इसको काट दूँगा अगर, तो एस कितना आ गया, वन सिक्सटी, राइट। तो मेरी गाड़ी अगर अस्सी किलोमीटर पर आवर पे है, राइट, और मैं ब्रेक लगाऊंगा तो वो एक सौ साठ मीटर बाद जाके रुकेगी। तो देखो इसमें अपन ने दो तीन चीज़ यूज़ करी है। पहला अपन ने ये देखा है कि यार इसमें टाइम का नहीं है, तो मैंने सीधा दो इक्वेशन काट दी, राइट, क्योंकि मेरे को थर्ड इक्वेशन से सीधा मेरे पास v था, u था, राइट, मेरे को a निकल जा रहा था, मेरे को एक्सेलरेशन पता लग रहा था कि यार ब्रेक कितना फोर्स मारेंगे, ब्रेक कितना डी एक्सेलरेट कर देंगे। वही a मैंने वापस यूज़ किया, राइट, और मैंने डिस्टेंस निकाल दिया, मेरे को we you पता ही था, ठीक है। तो देखो बहुत ईजी था ये क्वेश्चन, राइट, और इसमें बस यही था कि अपन को इक्वेशन ऑफ मोशन लगानी है, और कॉन्सेप्ट यही था कि अपन को एक्सेलरेशन वहाँ से निकाल लेना है जो अपन को पहले कंडीशन दी है, और उस एक्सेलरेशन को वापस यूज़ कर लेना है, फाइंड the distance, right. तो इसका आंसर है s is equal to one sixty, ठीक है। और ऑप्शन एलिमिनेशन भी आपको सिखाया, ठीक है। अगर वो चालीस मीटर से आ, कम है सारे डिस्टेंस, राइट, तो ऑब्वियस है चालीस मीटर से पहले तो रुकेगी नहीं, राइट। देखो तो आंसर भी एक सौ साठ आ रहा है, एक सौ साठ मीटर जाके दूर जाके रुकेगी। तो अगर स्पीड ज़्यादा है उससे तो अपन सारे ऑप्शन वो एलिमिनेट कर सकते हैं चालीस से कम वाले, कि चालीस मीटर से पहले से तो नहीं रुक रही, चालीस मीटर के बाद ही रुकेगी क्योंकि स्पीड ज़्यादा है, ठीक है। तो ये अपना बहुत एक ईजी क्वेश्चन था जेईई मेंस का। आप इसको वापस प्रैक्टिस कीजिए, अगर आपको कोई डाउट है तो आप उसको कमेंट्स में पोस्ट करें, I will reply.